महाराष्ट्र पुलिस ने गढ़चिरौली के घने जंगलों से खूंखार नक्सली को किया गिरफ्तार। बाबुल सुप्रियो ने लोकसभा की सदस्यता से दिया इस्तीफा, पीएम मोदी और अमित शाह को कहे शुक्रिया। सुरक्षा एजेंसियों को मिला बड़ा अलर्ट, पंजाब चुनाव से पहले हमले करवा सकता है आईएसआई। पेंडोरा पेपर्स मामले में बहुस्तरीय एजेंसियों की जांच शुरू, पिछले सप्ताह हुई पहली बैठक। आतंकी हिंसा से निपटने को सरकार ने कसी कमर, एनआईए, आईबी और रॉ के वरिष्ठ अधिकारी ने डाला डेरा। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ में श्वेता गर्ग। आप देख रहे हैं prime tv. आइए नजर डालते हैं उत्तराखंड की कुछ खास खबरों पर। जश्न ईद मिलादुन्नबी के नबी के मौके पर घनौरी से चादर लेकर गुजर रहे आतंक अकीदतमंदों को निवर्तमान जिला सदस्य भूप सिंह ने घनौरी के कैंप लगाकर भव्य स्वागत किया। बता दें कि कलियर में साबिर पाक के 753वें उर्स के मौके पर भूप सिंह के सौजन्य से अकीदतमंदों को पानी, फल एवं जलपान सामग्री वितरित की गई। घनौरी में अकीदतमंदों का स्वागत करते हुए नववर्तमान जिला पंचायत सदस्य भूप सिंह ने कहा कि भारतवर्ष एक ऐसा देश है जहां सभी धर्मों की आपसी कौमी एकता की मिसाल पूरी विश्व में दी जाती है। यहां सभी धर्मों के लोग आपसी में भाईचारे बनाकर रहते हैं।
साबिर साहब का 753वां उर्स ईद मिलन था। इसमें हजारों की तादाद में ज्वालापुर विधानसभा से लोगों ने चद्दर चढ़ाई और मैंने उनके स्वागत के लिए फूल माला और जलपान ग्रहण कराया। और मैं चाहता हूं कि वे लोग अल्लाह से दुआ करें, देश में, प्रदेश में, मेरे क्षेत्र में, मेरे।
चंपावत जनपद में सीमांत क्षेत्र टनकपुर में बहने वाली शारदा नदी उफान पर है, जिसके चलते नदी किनारे बसी बस्तियों में शारदा का पानी घुस गया है। प्रशासन पूरी तरह मुस्तैदी के साथ नदी किनारे बसे हुए लोगों का रेस्क्यू कर रहा है। बचाव कार्य के लिए आर्मी और जल पुलिस आदि की मदद ली जा रही है। पूरे क्षेत्र को प्रतिबंधित कर दिया गया है, तो वहीं अपने घरों में फंसे लोगों को निकालकर सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा रहा है।
मौके पर निरीक्षण करने पहुंचे जिलाधिकारी हिमांशु कफल्टिया ने बताया कि शारदा नदी जो अपने रिकॉर्ड जल स्तर से काफी ऊपर चल रही है, जिसमें कल से ही हमारे द्वारा रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है।
प्रशासन द्वारा जारी अलर्ट के क्रम में और हम लोगों ने यहाँ पर शारदा नदी का, जिसका कि जो रिकॉर्ड लेवल पे अभी अपने उफान पे चल रही है, उसके दृष्टिगत जो भी शारदा के तटीय क्षेत्र हैं उनमें कल से ही हम लोगों के द्वारा इवैक्यूएशन ऑपरेशन चलाए जा रहे थे। आज जल स्तर और बहुत ज़्यादा हो गया है तो हम लोगों के द्वारा रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया है। रात से ही हम लोग इसमें लगे हुए थे और आज सुबह इंडियन आर्मी को भी रोप इन किया गया है। इंडियन आर्मी की मदद से भी हम लोगों ने काफ़ी यहाँ पे लोगों को रेस्क्यू किया है। इस वक्त शारदा घाट क्षेत्र और खच्चर पड़ाव और जो भी बिल्कुल शारदा के तटीय क्षेत्र हैं वहाँ से सभी लोगों को पूरी तरीके से निकाल लिया।
उत्तराखंड में भारी बारिश से तबाही का आलम एक बार फिर देखने को मिल रहा है। जगह जगह भूस्खलन के चलते कम से कम 6 समेत अब तक कुल 8 लोगों के मारे जाने की खबर आ चुकी है। इसके साथ ही रामनगर में कोसी नदी का जलस्तर लगातार बढ़ने से कई रिसोर्ट पानी पानी हो चुके हैं तो कई खाली किए जा रहे हैं।
जैसा कि अभी भी सूचना मिली है कि भीमगौड़ा बैराज से काफ़ी बड़ी मात्रा में पानी छोड़ा गया है, तो इसमें यहाँ पर जो नदी का जलस्तर है वो अचानक से बढ़ने की संभावना है। तो इसमें जो नदी के किनारे जो गांव हैं, विशेषकर जो रामपुर, रायघटी, रंजीतपुर, कलसिया इत्यादि जो यहाँ के गांव हैं, उसमें सभी क्षेत्रों में भ्रमण करके और पुलिस प्रशासन की टीम द्वारा सभी ग्रामीणों को सचेत किया जा रहा है कि सभी जो नदी के तट से दूर रहें और कभी भी किसी प्रकार की यदि आवश्यकता पड़ेगी तो उनको उनके घर से निकाल कर दूसरी जगह पर सुरक्षित पहुंचा दिया जाएगा और इसमें पुलिस और प्रशासन का सहयोग करें। साथ ही एनडीआरएफ की टीम भी मोबिलाइज कर दी गई है और किसी भी प्रकार की आवश्यकता पड़ने पर प्रशासन पुलिस का सहयोग करने के लिए एनडीआरएफ की टीम भी तैयार है।
आज आप देख रहे हैं उत्तराखंड नहीं पूरे देश के अंदर लगातार 2 दिन से बारिश हो रही है। आज किसानों का जो धान है मंडियों में भीग चुका है। मेरे द्वारा जनहित याचिका जो दायर की थी, ऐतिहासिक फैसला देश के इतिहास में दिया गया था कि किसानों की फसलों के लिए सरकार को अधिक से अधिक गोडाउन्स बनानी चाहिए जिनकी फसलों को बचा जा सके, लेकिन दुर्भाग्यवश सरकार को इस तरह पर ध्यान नहीं है। आज महंगाई के दौर पर किसान की आधी आय हो चुकी है और प्रकृति ने भी आधी कमर तोड़ के रख दी गई है। मैं सरकार को चाहिए अगर वास्तव किसान हितैषी कम से कम प्रति एकड़ 5,000 रुपया मुआवजा किसान सरकार को देना चाहिए।
कोटाबाग की जो ये भाबर पट्टी है, तो इसमें पिछले 2 दिनों से भीषण बारिश से ये जो हमारे इस भाबर पट्टी में जो काश्तकार है वो छोटे स्तर का काश्तकार है, 2 बीघा 3 बीघा में अपना जीवन यापन कर रहा है।
जगह का नाम।
तो पिछले 2 दिनों से जो भीषण बारिश है, इससे जो बाढ़ का पानी है, इससे ये पूरी जहाँ तक आपकी नज़र पड़ रही है काश्तकारों की जो खड़ी फसल है, ग्राम सभा कमोला और नया गांव और धमोला, जहाँ जहाँ से भी ये नाले होकर के निकलते हैं, लदवा घाट, ढोनिया नाला, करारी पुल, तो सबसे जितने भी इन पुलों से होकर के ये करारी और कमोला और आपका धमोला, तो इनसे लगे हुए ग्रामीण क्षेत्र जो हैं वो सब प्रभावित हो चुके हैं।
ग्राम सभा का नाम भी।
और मेरा आपके चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहता हूं कि सरकार को तुरंत इस त्रासदी को और काश्तकारों की इस क्षति को पूर्ण करने के लिए इसे दैविक आपदा घोषित करें और इस दुख की घड़ी में काश्त।
पिरान कलेर में दरगाह साबिर पाक में प्रदेश अध्यक्ष राजेश रस्तोगी ने चादर पोशी कर अमन चैन की दुआ मांगी। वहीं राजेश रस्तोगी ने कहा कि भाजपा सरकार में महंगाई आसमान छू रही है और भाजपा सरकार में पेट्रोल डीजल के दाम दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। गरीब जनता को अपना पालन पोषण करना भारी पड़ रहा है और भाजपा सरकार में रोजगार खत्म कर दिए गए हैं।
आज मैं यहाँ कलियर शरीफ पहुँचा हूँ, साबिर पाक की दरगाह पर। साबिर पाक का उर्स मनाया जा रहा है हिंदुस्तान में भी और हिंदुस्तान के बाहर भी। मैं भी कांग्रेस सेवा दल का प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते सलाम करने के लिए, माथा टेकने के लिए पहुंचा हूं। और मैंने कामना की है गांधी परिवार की सुरक्षा की, कांग्रेस की मजबूती की, हर युवा को रोजगार की। और जिस तरीके से आज किसान के साथ सौतेला व्यवहार हो रहा है, किसान के स्वाभिमान को तलवार की दम पे कत्ल करने का प्रयास किया जा रहा है।
बाजपुर शहर से लेकर गांव तक जश्न ईद मिलाद उन नबी का जुलूस अकीदत एहतराम के साथ निकाला गया। हर तरफ जुलूस मोहम्मदी की धूम रही। बाजपुर में मदरसे अंजुमन उलूस ने शुरू होकर जुलूस मोहम्मदी निकाला गया और हर तरफ तकबीर नारे रिसालत की सदाएं गूंजती रहीं। जामा मस्जिद के इमाम शादाब मिसवाही ने नेतृत्व में जुलूस निकाला गया।
वसल्लम की आज की तारीख़ में पैदाइश हुई, उसकी खुशी में पूरी दुनिया के मुसलमान अपने आका अलैहिस्सलाम की खुशी में ये सारा एहतमाम किया करते हैं। गांव बासपुर से निकला, मदरसा कंजुल उलूम से और कनोरा कनोरी होते हुए, हाईवे पर होते हुए और अब रमपुरा शाकर और उसके बाद मदरसा कंजुल उलूम पर ही इसका इख्तिताम हो जाएगा।
कनोरा हाईवे पे होते हुए गांव बाजपुर पहुंचे।
नहीं, इसके अलावा अभी फ़िलहाल कोई प्रोग्राम नहीं है।
अपने मुंह मियां मिट्ठू बनने वाले एक बदजुबान विधायक प्रणव चैंपियन का प्रेस क्लब भगवानपुर के पुतला दहन किया और जमकर मुर्दाबाद के नारे लगाए गए। पत्रकार के साथ बदतमीजी के मामले में आए दिन भाजपा विधायक का पुतला दहन किया जा रहा है। पुतला दहन के बाद निर्णय लिया गया कि प्रणव के माफी मांगने तक उनकी कवरेज का बहिष्कार किया जाएगा।
प्रणव सिंह चैंपियन जो अपने आप को राजा बताते हैं, हालांकि राजा और रियासत ये पहले ही बहुत पहले अंग्रेजों के टाइम से ही ख़त्म हो चुकी है, लेकिन ये फर्जी राजा जो अपने आप को कहते हैं कि भाई हम राजा हैं, रियासत हमारी है, रियासत कुछ नहीं है, ठीक है नहीं। जिसका दिल बड़ा नहीं वो कभी राजा नहीं हो सकता। सबसे पहली बात, उन्होंने जो हमारे पत्रकार साथी के साथ बदतमीजी की है वो भगवानपुर प्रेस क्लब व अन्य और जितने भी क्लब हैं वे बर्दाश्त नहीं करेंगे। और कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन जो हैं उन्हें मैं संदेश देना चाहता हूं एक कि अपना तैयार रहें, कोई भी पत्रकार साथी आपकी कवरेज नहीं करेगा अगर आप ऐसे फालतू के बयानबाजी करेंगे। बस यही हमारी मांग है कि ऐसे नेता को बिल्कुल।
पिरान कलियर में साबिर पाक के 753वें उर्स के दौरान छोटी रोशनी के दिन पिरान कलियर विधायक हाजी फुरकान अहमद ने उर्स व्यवस्थाओं का जायजा लिया, क्योंकि पूरे प्रदेश भर में मौसम विभाग द्वारा रेड अलर्ट और भारी बारिश का लगातार हो रही है, जिस साबिर पाक के 753वें उर्स में आने वाले मेहमानों की व्यवस्थाओं के बारे में विधायक हाजी फुरकान अहमद ने व्यवस्थाओं का जायजा लिया तथा संबंधित अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। दरगाह साबिर पाक पहुंचकर चादर पेश की और मुल्क की अमनो अमान की दुआएं मांगी।
शरीफ में अभी साबिर साहब की दरगाह पर चादर पेश की और यही दुआ मांगी कि अल्लाह ताला हमारे किले शरीफ में, हमारे प्रदेश देश में अमन चैन रहे। जैसे कि आज 11 तारीख है, छोटी रोशनी, इसमें हम देखने के लिए आए कि कोई व्यवस्था खराब तो नहीं, क्योंकि बारिश हो रही थी। तो जो जो ज़रूरत की चीज़ थी, एक जो हमारे पुराना पुल पर पानी भरा था, अभी अभी आदेश किए कि तत्काल से।
बगलामुखी महायज्ञ को लेकर बाबा हठ योगी जी महाराज का बयान सामने आया है, जहां उन्होंने बताया कि आने वाली 20 अक्टूबर को मोरनिया के पर्व पर आश्रम परिसर में गुरुजी के दिशा निर्देशन में विशाल मां बगलामुखी महायज्ञ का आयोजन किया जाएगा। 20 अक्टूबर की शाम 6 बजे से अगले दिन सुबह 6 बजे तक 12 घंटे इस दिव्य हवन यज्ञ में कई प्रांतों के भक्तजन शामिल होंगे।
देखिए, उद्देश्य तो ये जन कल्याणार्थ के लिए है, यानी कि ये तो जो भी कार्य हो रहा है ये पब्लिक की भलाई के लिए हो रहा है, देश की समृद्धि के लिए हो रहा है, राष्ट्रीय एकता के लिए हो रहा है।
समाज में सामंजस्य स्थापित हो इसलिए हो रहा है। दैविक और भौतिक जो आपदाएं आती है उनके निवारण करने के लिए हो रहा है। तो उसलिए ये जो हमारे अनादिकाल से हमारे यहाँ इस तरह की सिद्धियों का, अनुष्ठानों का, यज्ञों का प्रचलन चला आ रहा है। और कोई अगर इस तरह का होता है।
सितारगंज में बड़े ही धूमधाम से जुलूस मोहम्मदी मनाया गया, जिसमें हजारों की संख्या में लोगों ने शहर का जामा मस्जिद से मेन मार्केट, किच्छा रोड, अमरिया चौराहा, महाराणा प्रताप चौक होते हुए अमन और शांति के साथ जुलूस निकाला। भारी भीड़ को देखते हुए पुलिस प्रशासन की तरफ से पूरे इंतजाम किए गए थे। जुलूस मोहम्मदी में बच्चे, युवा और बुजुर्गों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। वहीं शहर में कई जगह लोगों ने जुलूस में चल रहे युवाओं के हाथ में इस्लामी झंडे और देश की शान तिरंगा भी लहराया।
रसूल करीम हज़रात, जैसा कि हमारा मौक़िफ़ आज हम लोग जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में शामिल हुए हैं, ये हमारे अहले इस्लाम का शिआर और तरीका है और प्यारे नबी सरवर कायनात की हमारी मोहब्बत कि जिस मोहब्बत में सरशार होकर हम लोग जुलूस मोहम्मदी निकालते हैं और अपने लिए और तमाम मुल्क के लिए अमन और शांति की दुआएं करते हैं कि परवरदिगार हमारे मुल्क में अमन और चैन कायम फरमाए और परवरदिगार आलम हमारे जुलूस को जैसे हम निकालते आए इसी तरीके से हमेशा निकालने।
लक्सर पुलिस ने वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक के दिशा निर्देशन में एक अभियान चलाया, जिसमें हर रोज स्मैक का व्यापार करने वाले युवक व युवतियों को गिरफ्तार किया जा रहा है। बीती रात पुलिस ने बहादुरपुर खादर के पास रेलवे फाटक पर मादक पदार्थों के साथ एक युवक के होने की सूचना पर छापेमारी की। छापेमारी कार्रवाई में एक युवक को गिरफ्तार किया गया, जिसके पास से 10.3 ग्राम स्मैक बरामद की गई। पकड़े गए युवक के खिलाफ NDPS की धाराओं में मामला दर्ज कर लिया गया है।
रात्रि में हमारे जो वरिष्ठ उप निरीक्षक हैं यहाँ पर मनोज सिरोला, वो गश्त में थे, तो मुखबिर की सूचना पर बहादुरपुर फाटक के पास से एक मोनू कुमार सन ऑफ शिव कुमार जो दापके का रहने वाला है, उससे लगभग 10.5 ग्राम अवैध स्मैक बरामद हुई है, जिसके विरुद्ध NDPS के धाराओं में पंजीकृत किया गया है मुकदमा। और।
बरसात के बावजूद बड़े ही हर्षोल्लास के साथ जुलूस मोहम्मदी निकाला गया, जिसमें हजारों की संख्या में लोगों ने शिरकत करते हुए लालकुआ रोशन मस्जिद और जामा मस्जिद से नगर के मुख्य मार्गों पर होते हुए जुलूस निकाला। इस दौरान सुरक्षा को लेकर पुलिस प्रशासन भी जगह जगह तैनात रहा। वहीं जुलूस मोहम्मदी में बच्चे, युवा और बुजुर्ग ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। वहीं शहर में कई जगह लोगों ने जुलूस में चल रहे लोगों को लंगर बांटकर शहर में कोई जाम न लगे, इसलिए प्रशासन जुलूस के साथ साथ चलता रहा।
एक तरफ उत्तराखंड में भारी बारिश के चलते जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, वहीं दूसरी तरफ पहाड़ों की रानी मसूरी में विंटर लाइन का खूबसूरत नजारा देखने को मिला। पहाड़ों की रानी मसूरी की प्राकृतिक खूबसूरती का कोई जवाब नहीं है। इसी पहाड़ी शहर को प्रकृति ने कई खूबसूरत और भी नज़ारे दिए हैं। मसूरी में अक्टूबर से लेकर फरवरी के बीच कभी कभी सूर्यास्त के बाद एक अनोखा नज़ारा पश्चिम दिशा में आसमान की ओर दिखता है। एक रंग उभरता है, मानो कुदरत ने ये तस्वीर सिर्फ मसूरी के लिए ही खींची हो। इसे लाल सुर्ख रेखा के विंटर लाइन कहते हैं। जो भी इस रंगीन रेखा को देखता है वह बस देखता ही रह जाता है। रुड़की की भगवानपुर थाना पुलिस के हाथ बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। पुलिस ने 102 ग्राम अवैध स्मैक के साथ एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया है, जिसकी कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में 6 से 10 लाख रुपए बताई जा रही है। एसपी देहात परमेंद्र सिंह डोभाल ने बताया कि एसएसपी हरिद्वार के निर्देश अनुसार नशे के विरुद्ध चलाए जा रहे अभियान के अंतर्गत थाना भगवानपुर क्षेत्र में अलग अलग थानों पर तलाशी ली गई, जहां एक शख्स के पास से 102 ग्राम अवैध स्मैक पुलिस को बरामद हुई है।
करीब 100 ग्राम से ऊपर की स्मैक जो है पकड़ी गई थी। इसमें बेसिकली जो ये व्यक्ति था जो इसे बेच रहा था बाहर आलम, ये अपने एक साथी के साथ स्मैक इसके बेचने की सूचना थी, जिसमें भगवानपुर पुलिस ने तुरंत कार्रवाई करते हुए एक व्यक्ति को इसमें अरेस्ट किया है। एक वहाँ से स्केप करने में सफल रहा था, उसको पुलिस अभी ढूंढ रही है। तो जो दूसरा मुलजिम है उसको भी हम शीघ्र गिरफ्तारी करेंगे और करीब 100 ग्राम के आसपास इससे ड्रग्स की हमें स्मैक की।
पर्यटन नगरी मसूरी के लाइब्रेरी क्षेत्र स्थित गड़ीखाना के लोगों का जीना दूभर हो गया है। बहते सीवर और कूड़े के ढेर लगे होने के कारण लगातार बीमारियों का खतरा बना हुआ है। साथ ही यहां पर लोगों द्वारा नया डंपिंग जोन भी बना दिया गया है, जहां पर तमाम कूड़ा पड़ा हुआ है। ना तो स्थानीय प्रशासन ना ही पर्यटन विभाग इस पर ध्यान दे रहा है, जिससे बीमारियों का खतरा बना हुआ है। पर्यटन विभाग द्वारा सौंदर्यीकरण के नाम पर करोड़ों रुपए लगाए जा रहे हैं, लेकिन वहां पर लगातार लोगों द्वारा कूड़ा और मलबा फेंका जा रहा है।
तो वहाँ इतनी गंदगी है कि एक तरफ तो वहाँ लोगों का जीना दुर्लभ हो रखा है और जो सीवर लाइन की दिक्कत है उनको दिक्कत का काफ़ी सामना करना पड़ता है। खुली उसमें आ रही है, काफ़ी बड़े बड़े होटल लोगों ने ले रखे हैं, पर उसमें जो सीवर लाइन की समस्या है पर उसमें भी ध्यान देना चाहिए उन्हें, जो जनता ध्यान नहीं देना चाह रही। उसी से तत्काल मेरी ईओ से बात हुई तो।
उत्तराखंड की अब तक की खबरों में बस इतना ही और तमाम देश दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।